पाने के कुओं के बारे में तो हम सब जानते ही हैं लेकिन क्या आपको ऐसे कुओं के बारे में पता है जिससे हमेशा रोशनी आती हो जी हाँ पुर्तगाल के सिंतरा शहर के पास एक ऐसा ही कुओं है जिससे रोशनी निकलती है इस रहस्यमई कुओं के बारे में बेहद कम लोग ही जानते हैं इस कुओं में रोशनी कहां से आती है यह आज तक विज्ञान के लिए भी एक रहस्य से बना हुआ है सिंतरा के पास निकट डॉक्टर रीगारेलिया महल में यह कुओं है इस कुओं को लेबरिंथिक ग्रोटो भी कहा जाता है लोग इस कुओं में सिक्के डालते हैं लोगों की मान्यता है कि इसमें सिक्के डालने से हर मुराद पूरी हो जाती है और इसलिए स्थानिये लोग से विशिंग वेल भी कहते हैं इस कुओं को देखने के लिए बड़ी दूर से भी पर्यटक आते हैं उनके मन में सही सवाल आता है कि आखिरिया रोशनी इस कुओं में आती कहां से है क्योंकि इसके अंदर कोई भी लाइट का साधन नहीं है और सबसे बड़ी बात यह जमीन के नीचे है आपको बता दें कि इस कुओं के गहराई चार मंजिला इमारत के बराबर है जो नीचे जाते हुए सिकुड़ती जाती है इस कुओं के पास एक और छोटा सा कुओं बना हुआ है और यह दोनों कुओं सुरंगों के माध्यम से एक दूसरे से जुड़े हुए है देखने में यह कुओं बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत है इसमें नीचे जाने के लिए चारो तरफ गैलरी बनी हुई है जिनमें सेडियां भी लगी है इस कुओं के अंदर धेर सारी सुरंगे हैं जो कहां कहां निकलती है यह आज तक कोई नहीं जान पाया वे ज्यानिक के लिए उनके पीछे भेजेगे रोबोट्स भी कभी लोट कर नहीं आए तो वेज्यानिकों ने सुरक्षा के लिए इन सुरंगों पर ताला लगा दिया है लेकिन यह सुरंगे जाती कहां है यह कोई नहीं जानता जब इनसे रोशनी आती है तो यहां का नजारा बहुत ही ज्यादा खुबसूरत हो जाता है देखने में यह कुवा उल्टे टावर की तरह लगता है जिसके निचले भाग में रेड क्रॉस का निशान भी वना हुआ है इस कुवे को देखकर यह लगता है कि यह पानी जमा करने के लिए बनाया ही नहीं गया था बलकि किसी खास चीज के लिए ही बनाया गया था जो मानव जाती के लिए अभी तक एक रहस्य है आखिर इस कुवे को बनाने के पीछे मकसद क्या था जिसमें पानी है ही नहीं आखिर इस कुवे को बनाने के पीछे क्या मकसद था जिसमें हजारों सुरंगे बनी हुई है और तो और इसमें से रो ब्रम्हांड अपने अंदर कई राज छुपाए बैठा है। अगर वह सारे राज मनुष्य जाती खोल ले तो वह भैगवान ही कहलाने लगेगी। और इसलिए ब्रम्हांड को अपने राज छुपाने अच्छी तरीके से आते हैं। दोस्तों